दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए इंडिया जीके के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों चलिए बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट होगी आपसे कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। प्रश्न नंबर वन है, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य कौन सा न्यायालय करता है? ऑप्शन हैं आपके, option A Bombay high court, option B Calcutta high court, option C Tamil Nadu high court and option D Kerala high court. तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा option D Kerala high court. जी हाँ दोस्तों, केंद्र शासित प्रदेश जो लक्षद्वीप है उसको जो न्यायिक क्षेत्र है उसका कार्य कौन सा हाई कोर्ट संभालता है? केरल हाई कोर्ट। ठीक है, तो अगर दोस्तों हाई कोर्ट से संबंधित आपके लिए कोई भी डाउट है तो आप मेरे चैनल पर General Knowledge की प्लेलिस्ट में जाकर एक वीडियो देख सकते हैं, जो कि मैंने इंडिया के कितने हाई कोर्ट हैं उनके बारे में हाई कोर्ट की मतलब ए टू जेड डिटेल्स बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाई है। ठीक है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वो वीडियो भी जाकर देखें अगर आपको हाई कोर्ट इंडिया के किसी भी हाई कोर्ट के बारे में जानकारी हासिल करनी है तो। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या कौन बदल सकता है? सुप्रीम कोर्ट होता है जो हमारा, उसके जजों की संख्या कौन बदल सकता है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए केंद्र सरकार की अधिसूचना, ऑप्शन बी राष्ट्रपति आदेश, ऑप्शन सी कानून द्वारा संसद, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या में कौन बदलाव कर सकता है, मतलब उनको कम या ज़्यादा कर सकता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन सी कानून द्वारा संसद। ठीक है, संसद में कानून पारित करके सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या के लिए कम या ज़्यादा किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री आएगा अभी, दिल्ली को एनसीटी यानी कि राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन से बनाएगा? ठीक है, दिल्ली को जो एनसीटी हम बोलते हैं, एनसीटी राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन से बनाया गया है? तो ऑप्शन आपके सामने हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए 69वां संशोधन, मतलब उनहत्तरवां संशोधन के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र प्रदेश बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को उसके कार्यालय से हटा सकता है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए संसद, ऑप्शन बी राज्य विधानसभा, ऑप्शन सी राष्ट्रपति एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो राज्यपाल जो होता है, हर राज्य में दोस्तों एक एक राज्यपाल होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि राज्यपाल को उसके कार्यालय से कौन हटा सकता है? ऑप्शंस मैं आपको बता चुका हूँ, अभी है वक्त सही आंसर का। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल जो होता है वो सीधे राष्ट्रपति के लिए जवाबदेह होता है, इसीलिए राज्यपाल की नियुक्ति भी राष्ट्रपति करता है और राज्यपाल को हटा भी राष्ट्रपति ही सकता है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन का मैं आपको आंसर बताता हूँ, उससे पहले अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट करके आंसर को जरूर बताना। और लास्ट में आपको ये भी बताना है कि ये जो दस क्वेश्चन इस वीडियो में हैं, इस वीडियो में से आपको जो दस क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, इन दस क्वेश्चन में से आप पहले से कितने का जवाब जानते थे और आपके कितने सही और कितने गलत गए। ठीक है, तो जैसे दस क्वेश्चन हैं तो आपको बताना है कि मेरे दस ऑब्लिक सेवन जितने आपके सही हो तो दस ऑब्लिक सेवन, दस ऑब्लिक सिक्स जो भी हैं आप मुझे कमेंट करके जरूर बताया करो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है? ठीक है, यहाँ पर दोस्तों ये को है। ठीक है, उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रयास किसमें पेश किया जा सकता है? तो ऑप्शन है आपके केवल राज्यसभा में या फिर केवल लोकसभा में, लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सदन में, और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए केवल राज्यसभा में। ठीक है, तो दोस्तों पांच क्वेश्चन अभी इस वीडियो के और भी बचे हुए हैं, लेकिन मैं आपको उससे पहले एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि अगर आप हमारे Telegram Channel से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो इस लिंक पे क्लिक करके आप Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो भी वीडियो मैं पब्लिश करता हूँ और, और भी वीडियोस जो पब्लिश नहीं भी की हैं या फिर कुछ भी पीडीएफ मेरे पास में जो होती है अच्छी अच्छी, उसको मैं इस चैनल पर शेयर करता रहता हूँ। तो अगर आप इस वीडियो की भी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत विभाग है? ठीक है, तो इस सीमा प्रबंधन विभाग है वो किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? ठीक है, ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए गृह मंत्रालय, ऑप्शन बी रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी सड़क परिवहन मंत्रालय एंड ऑप्शन डी विदेश मंत्रालय। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए गृह मंत्रालय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा कौन सी है? क्षेत्रफल के हिसाब से भारत की सबसे बड़ी लोकसभा कौन सी है? ऑप्शन है आपके Barmer, option B Kutch, option C Arunachal Pradesh and option D होगा आपका लद्दाख। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी लद्दाख। जी हाँ दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी जो लोकसभा है वो लद्दाख है क्षेत्रफल के हिसाब से।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर एट, संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? संविधान का अनुच्छेद 123 किससे संबंधित है? ऑप्शन है आपके चुनाव आयोग से, ऑप्शन बी सुप्रीम कोर्ट का सलाहकार क्षेत्राधिकार से, ऑप्शन सी राष्ट्रपति के अध्यादेश से, या फिर ऑप्शन डी इनमें से किसी से भी नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन सी राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, सबसे बड़ा न्यायिक क्षेत्र किस उच्च न्यायालय का है? सबसे बड़ा न्यायिक क्षेत्र किस उच्च न्यायालय का है? ऑप्शन है आपके गुवाहाटी उच्च न्यायालय, option B Bombay high court, option C Calcutta high court and option D Allahabad high court, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इलाहाबाद हाई कोर्ट है, इलाहाबाद हाई कोर्ट। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए गुवाहाटी उच्च न्यायालय। जी हाँ दोस्तों, गुवाहाटी उच्च न्यायालय है जो वो न्यायिक क्षेत्र में सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है पूरे भारत में। मतलब इसके अंडर में जो कई दो तीन प्रदेश हैं जो इसके अंडर में आते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान के आठवीं अनुसूची में नहीं है? ऑप्शन हैं आपके option A Farsi, option B Sanskrit, option C Nepali and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए फारसी। तो ये थे आज के दस क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। उम्मीद करता हूँ आपने चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा और इस वीडियो को अभी शेयर भी करेंगे और कमेंट करके ये जरूर बताना कि आपके जो दस क्वेश्चन थे इसमें से आपको किसने पहले से ही क्वेश्चन पता थे, मतलब आप कितने क्वेश्चन के सही आंसर पहले से ही जानते थे। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।